दिल्ली की आबो हवा एक बार फिर से जहरीली हो चुकी है। दिल्ली में जो एवरेज AQI है वो 400 के करीब पहुंच चुका है। अगर हम एग्जैक्ट फिगर्स में हम बात करें तो CPCB यानी कि सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के आंकड़ों के मुताबिक इस वक्त जो दिल्ली का एवरेज AQI है वो तीन सौ तिरानवे है, यानी कि 400 के करीब, जो कि बेहद जो कि गंभीर की श्रेणी में आता है। और दिल्ली के कई इलाके ऐसे हैं, दिल्ली में सैंतीस मॉनिटरिंग स्टेशन है जहां पर AQI की को मापा जाता है। कई मॉनिटरिंग स्टेशन पर जो AQI का लेवल है वो 400 के पार जा चुका है, यानी कि दिल्ली की हवा जो है वो जहरीली हो चुकी है। अभी इस वक्त हम इंडिया गेट पर मौजूद हैं और स्मॉग की चादर जो है वो आप जो है वो तस्वीरों में देख सकते हैं। इंडिया गेट की तस्वीर भी जो है वो यहाँ पर यहाँ से धुंधली दिखाई दे रही है, जबकि मैं सिर्फ और सिर्फ सौ मीटर की दूरी पर हूँ, लेकिन जो फॉग है, जो स्मॉग है, उसकी चादर ने जो है वो की वजह से जो इस इंडिया गेट है वो थोड़ा धुंधला ज़रूर दिखाई दे रहा है। सूरज निकल चुका है, लेकिन किरणें जो है वो इस धुंध की वजह से अभी तक ज़मीन पर जो है वो नहीं पड़ पा रही हैं। और अगर इस इलाके की AQI की बात करें तो इस इलाके में इस वक्त 404 AQI है, जो कि गंभीर की श्रेणी में आता है। और जैसा कि पिछले कुछ दिनों में देखा गया था कि जैसे ही दिल्ली में AQI जो है वो 400 के पार चला गया था तो CAQM की तरफ से जो है दिल्ली में ग्रैप फोर लगाया गया था, लेकिन अभी फिलहाल ग्रैप फोर जो है वो भी हटा दिया गया है। ग्रैप थ्री की पाबंदियां दिल्ली में ज़रूर लागू हैं। दिल्ली में जो स्कूल और कॉलेजेस थे उनको भी 19 नवंबर तक बंद कर दिया गया था, लेकिन बीते सोमवार से दिल्ली में स्कूल कॉलेजेस भी जो है वो खुल गए हैं। लेकिन जो है आज से एक बार फिर से दिल्ली में जो हवा की जो गुणवत्ता है वो जहरीली हो गई है, यानी कि 400 के पार जो AQI का लेवल जो है वो चला गया है। सरकारों की तरफ से तमाम जो है वो कोशिशें की जा रही हैं, लेकिन उसका कोई भी असर जो है वो ज़मीन पर दिखाई नहीं दे रहा है। तो दिल्ली वासियों के लिए जो है वो एक और परेशानी का सबब है। हालांकि मौसम विभाग के मुताबिक की जो है वो पहाड़ी जो जो क्षेत्र है वहाँ पर बर्फबारी का का पूर्वानुमान जो है वो जताया गया है। ऐसे में 23 से 27 नवंबर तक जो है वो दिल्ली में बादलों की आवाजाही भी जो है वो देखने को मिलेगी। लेकिन ये देखने वाली बात रहेगी कि हवा की जो गति होती है क्या वो इतनी ज़्यादा होती है कि जो हमारे वातावरण में जो प्रदूषक तत्व है उनको आगे ले जा सकती है या नहीं। अगर जो है वो अगर हवा की गति जो है वो इतनी रहती है तो दिल्ली में प्रदूषण से राहत ज़रूर मिलेगी, नहीं तो फिर दिल्ली की आबो हवा जो है वो इसी तरीके से जहरीली रहने वाली है आगे आने वाले कुछ हफ्तों तक। कैमरा पर्सन पंकज रावत के साथ अहमद बिलाल, ABP NEWS, दिल्ली।